आज के वीडियो में हम Kashmir के दर्शनीय रीजन में हाल ही में संपन्न हुए G20 Summit पर चर्चा करेंगे। इस महत्वपूर्ण घटना में tourism को बढ़ावा देने, Handicrafts को बढ़ावा देने और वैश्विक ध्यान आकर्षित करने से रीजन को बदलने की क्षमता है। 2019 में रिमूवल ऑफ आर्टिकल 370 के बाद G20 Summit की मेजबानी InternationalRecognition का प्रतीक है और डेवलपमेंट के अपॉर्चुनिटीज प्रदान करती है। तो आइए इस हिस्टोरिकल इवेंट के विवरण और भारत, स्पेशली Kashmir घाटी पर इसके इफेक्ट का पता लगाएं। Kashmir में आयोजित G20 Summit से रीजन की इकोनॉमी पर गहरा इफेक्ट पड़ने की उम्मीद है। इस इवेंट्स में tourism और बिजनेस के अपॉर्चुनिटीज में ग्रोथ के माध्यम से economic growth करने की क्षमता है। चीन को छोड़कर सभी G20 देशों के डेलीगेट्स ने श्रीनगर में G20 tourism कार्य समूह की तीसरी बैठक में भाग लिया, जिसमें रीजन के डेवलपमेंट के सपोर्ट में महत्व और इंटरेस्ट पर प्रकाश डाला गया। यह इंटरनेशनल गैदरिंग केवल Kashmir की नेचुरल ब्यूटी को प्रदर्शित करती है, बल्कि इसकी समृद्ध cultural heritage और क्राफ्ट्समैनशिप को बढ़ावा देने का अवसर भी प्रेजेंट करती है। रीजन का हैंडीक्राफ्ट उद्योग फल फूल सकता है, ग्लोबल फोकस आकर्षित कर सकता है और लोकल कारीगरों को इकोनॉमिक लाभ प्रदान कर सकता है। G20 Summit की सक्सेसफुल होस्टिंग करके भारत ने ग्लोबल अटेंशन और इन्वेस्टमेंट को आकर्षित करने की अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया। बेसिक infrastructure के निर्माण और समिट की तैयारी में भारत सरकार का इन्वेस्टमेंट Kashmir घाटी के लिए एक पॉजिटिव डेवलपमेंट का संकेत देता है। यह इवेंट्स भारत को फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए खुद को एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन के रूप में पेश करने के लिए एक फोरम प्रदान करता है, जो डेवलपमेंट और प्रॉस्पेरिटी के लिए रीजन की कैपेसिटी को उजागर करता है। G20 Summit के लिए किए गए बुनियादी ढांचे के डेवलपमेंट से रीजन के लिए लॉन्ग टर्म लाभ हो सकते हैं। बेहतर Connectivity, ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क्स और अपग्रेडेड फैसिलिटीज न केवल इवेंट्स के स्मूथ ऑपरेशन की फैसिलिटी प्रदान करती है, बल्कि भविष्य के डेवलपमेंट के लिए एक आधार भी प्रदान करती है। बूस्टेड infrastructure Hospitality, Transportation और ट्रेड जैसे डिफरेंट एरियाज में न्यू अपॉर्चुनिटीज पैदा कर सकता है, जिससे लोकल इकोनॉमी को एनकरेजमेंट मिल सकता है और रेजिडेंट्स के जीवन की क्वालिटी में सुधार हो सकता है। propaganda और टेरर नेटवर्क्स के उपयोग के चैनल से G20 Summit को बाधित करने के पाकिस्तान के एफर्ट्स के बावजूद उनके एफर्ट्स को फेल माना गया है।
भारत द्वारा समिट की होस्टिंग की रिलायबिलिटी को मान्यता देते हुए propaganda campaign के पाकिस्तान के एफर्ट्स से इंटरनेशनल कम्युनिटी अनअफेक्टेड रहा। Kashmir में जी ट्वेंटी बैठकों के खिलाफ पाकिस्तान के propaganda को क्रिटिसिज्म और कॉन्डेम का सामना करना पड़ा है, जो InternationalEvents पर इसके लिमिटेड इफेक्ट को एक्सपोज करता है। कंक्लूजन Kashmir में आयोजित G20 Summit निस्संदेह इस रीजन के लिए एक इम्पॉर्टेंट मोड़ है। इसमें economic growth को प्रोत्साहित करने, इन्वेस्टमेंट आकर्षित करने और Kashmir घाटी को InternationalRecognition प्रदान करने की क्षमता है। घटना के लॉन्ग टर्म बेनिफिट जैसे कि बेहतर infrastructure और tourism में ग्रोथ इस रीजन के लिए एक ब्राइट फ्यूचर का वादा करते हैं। पाकिस्तान के फेल्ड campaign के बावजूद समिट की सक्सेसफुल होस्टिंग भारत के फ्लेक्सिबिलिटी और Kashmir की कैपेसिटी की GlobalRecognition को अंडरलाइन करती है। जैसे जैसे रीजन आगे बढ़ता है, ऐसी इवेंट्स के इफेक्ट का सीरियस फॉर्म से इवैल्यूएशन करना और सभी के लाभ के लिए उनके PositiveOutcomes का उपयोग करना नेसेसरी है।